हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है आपिदे के एन वेलकम टू टेक्सोर ओके क्या आप अपने आइफोन में वाइबरेशन मोड अन करना चाहते हैं जब किसी का कॉल आए तो रिंग टोन के साथ फोन भी वाइबरेट हो या अगर हम फोन को साइलेंट मोड में रखें तब भी फोन वाइबरेट हो तो ये करने के लिए वीडियो ध्यान से देखते रहिए देखिए सबसे पहले आपको आपके फोन की सेटिंग्स में चले जाना है यहाँ पर आप साउंड्स एंड हाप्टिक्स में चले जाए इसके बाद यहाँ पर एक चीज ध्यान दे यहाँ पर आपको हाप्टिक्स फॉर रिंग टोन्स एंड अलर्ट्स में आना है और यहाँ पर आपको आल्वेस प्ले रखना है ठीक है always play रखना है यह आपने कर दिया और इसके बाद एक चीज और ध्यान दे ringtone में आ जाएं और यहाँ पर haptics होगी तो यह इस तरीके से none पे tick नहीं होनी चाहिए इसे आप किसी एक पर tick कर ले ऐसा कहीं पर भी या फिर default में इस तरीके से tick कर ले ठीक है और इसी तरीके से यहाँ पर back आने के बाद आपको text message का text tone दिखाई देगा तो text पे भी जाए और haptics none नहीं होनी चाहिए इसे भी आप default में या फिर कोई भी एक रख ले अब यहाँ से back कर लेते हैं अब इसके बाद अगर आप अपने phone को यहाँ से देखिए silent mode में डाल देंगे देखिए अभी silent mode off है अगर कोई call आएगा तो भी ringtone के साथ vibrerate होगा message आएगा तो ringtone के साथ vibrerate होगा और अगर आप silent mode में से रख देंगे तो भी call और message आने के time यह ringtone के साथ या tone के साथ vibrerate होगा अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो comment में पूछ सकते हैं मैं आपको इसका reply दे दूँगा वीडियो पसंद आई हो तो text or को subscribe ज़रूर कर दे